सपने में दरगाह देखना आपके जीवन को खुसियों से भर देने वाला सपना होता है परन्तु आप इसे नजर अंदाज करके बहुत बड़ी गलती करते हैं क्योंकि मिलने वाले फल आपको सुख नहीं दे पाते आप उन फलों से वन्चित रह जाते हैं जब भागी आपके लिए दरवाजे खुलती है तो आप उन दरवाजों को नजर अंदाज कर देते हैं और आप अपने ही दिन चर्या में चियोंके त्यों लगे रहते हैं जब भी भागी विजाता हमें अच्छे दिन और अच्छे आउसर ब्रदान करता है तब हमें इसे आउसरों का लाव उठाना चाहिए जब कभी आपके चीवन में इसा च्छन आजाये, इसा सुपना आजाये कि हमें अच्छे अच्छे सुपन दिखाई देने लगे सुपन में धार्मिक वस्तुय दिखाई दे धार्मिक लोग दिखाई थे समझ जाएं हम अपने जीवन के उच्चतम लच्च की ओर बढ़ रहे हैं हम जो भी कर रहे हैं वो महान लोगों में से एक होता है तो इसलिए दरगाह को देखना आपके जीवन में क्या अथसुपन फल देगा यह हम इस वीडियो में आपको जानकारी देंगे वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा सेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें जिसे हमारे द्वारा सपनों की नई नई जानकारी आपको मिल सके चलिए दोस्तों बात करते हैं सपन में धरगाह देखने का क्या फल होता है अगर आपने अपने जीवन में कभी भी धरगाह का सपना देखा है या उसके अंदर आप नवाज परने गए हैं या माथा टेकने गए हैं या उसको सपन में दिर्शन कर रहे हैं तो समझ जाएं आप इसे रास्ते पर हैं जहां हर इनसान चलने के लिए काफी मेहनत और परिश्म करने के बाद भूचता है और आप उस रास्ते पर आजसानी से आ चुके हैं तो इसे उसर का लाब आप कदापी न छोड़े और इसका लाब उठाएं और आप जब भी इसे उस अश्र का लाब उठाते हैं तो जल्द ही आप धनवान और अमीर बन जाते हैं आपके गिंती अच्छे लोगों में और उच्चे लोगों में होती है क्योंकि आप एक अच्छे आऊसर को पराप्त करके उसको अपने अधिकार में ले लेते हैं सुपन में दर्गाह दीखने क का मतलब होता है आपकी समस्याओं का अंत और आपकी प्रगती का उदय होता है ऐसे समय को आप नजर अंदाज न करें और इसका लाव उठाकर निश्टाइब आप आवसी प्रगती करेंगे आप धन्वान बनेंगे आप यदि किसी बीमारी से दुखी परिसान है तो आप बीम तो महान सुपना होता है आपके जीवन में दरगाह देखने का तो हमारे द्वारत दी गई जानकारी आपको कैसे लगी आप वीडियो को लाइक करना न भूले नमस्कार धन्यवाद दोस्तों